बरेली के बड़ा बाजार क्षेत्र में आने वाली एक गली जिसे भरत गली कहा जाता है, उसमें आज सड़क बनाने आए जे अरुण और स्थानीय लोगों के बीच विवाद की स्थिति हो गई। दरअसल गली की सड़क चार साल पहले तक ठीक थी, उस दौरान पहले सीवर लाइन के काम के चलते खोदी गई और काफी समय तक ऐसी ही पड़ी रही। क्षेत्र के लोगों ने पार्षद संजय राय से शिकायत की तो छोटे सीमेंट के पत्थरों से सड़क को सही तो करवाया गया, पर पूर्ण रूप से नहीं। उस पैच वर्क के चलते सड़क और उबड़ खाबड़ हो गई और लोगों की चोट और झटकों का कारण बनने लगी। पुनः विरोध शिकायत के उपरांत अभी दो माह पूर्व पूरी सड़क ठेकेदार द्वारा खोद कर डाल दी गई। परिणाम स्वरूप लोगों के कई बार चोट लगी, किसी का हाथ टूटा, किसी का पैर और किसी को मोच आ गई। इसी बीच ठेकेदार ने साइड नाली बनवानी शुरू की, जो आड़ी तिरछी बनी। आज जब ठेकेदार सड़क डलवाने आया तो स्थानीय निवासियों से विरोध प्रकट किया तो जेई ने स्थानीय लोगों पर दबंगई दिखाते हुए प्रवर्तन दल की टीम और निगम के कर्मचारियों को मौके पर बुला लिया, जिससे लोगों का रोष और बढ़ गया व विवाद की स्थिति बन गई। काफी बहस के बाद रोड डलनी शुरू हो गई। बरेली के कैंट क्षेत्र कांधरपुर में एक सर्राफ से बदमाश रुपयों व जेवरात से भरा थैला लूटकर फरार हो गए। घटना से क्षेत्र में हड़कंप मच गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने आसपास के कैमरों को खंगाला तो वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में बदमाश कैद हो गए। पुलिस सीसीटीवी कैमरों की फुटेज के आधार पर बदमाशों की तलाश कर रही है। लाल फाटक कांधरपुर निवासी प्रेमशंकर की आर्य समाज मंदिर के पास सर्राफ की दुकान है। रात को वह दुकान बंद कर रहे थे। इस दौरान वहां तीन लड़के आए और उनके बैग को लूटकर फरार हो गए। उनके बैग में सत्तर हजार रुपए कैश और लगभग पचपन हजार रुपए के जेवरात थे। यह सारी घटना वहां लगे सीसीटीवी में कैद हो गई। घटना से क्षेत्र में दहशत फैल गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली तो उसमें तीनों बदमाश कैद हो गए। बरेली में एक महिला के पति का उसके पड़ोसी से विवाद हो गया था, जिस पर महिला ने आरोपियों के खिलाफ थाने में रिपोर्ट दर्ज करा दी। इस दौरान महिला के मोबाइल पर फोन अनजान नंबर से फोन आया कि वह एसएसपी ऑफिस से दरोगा बोल रहा है। आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए चार हजार रुपए खर्च हो गए, जिसे वह ऑनलाइन भेज दे। उसने एक व्यक्ति को एसएसपी बताकर बात भी कराई। शक होने पर जब महिला के पति ने रुपए देने से इनकार किया तो मोबाइल फोन पर बात करने वाले आरोपी ने उसके पति को धमकी दी कि वह उसे झूठे मुकदमे में फंसाकर जेल भेज देगा। महिला ने इस मामले में एसएसपी से शिकायत की। एसएसपी के आदेश के बाद कॉल करने वाले के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। बरेली में मुठभेड़ के दौरान दो इनामी लुटेरों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। दोनों चोरी लूट मामले में वांछित थे। मुठभेड़ में दोनों लुटेरों के पैर में गोली लगी है। घायलों को उपचार के लिए जिला अस्पताल में ले जाया गया। देर रात बिना प्लेट की बाइक को भमोरा पुलिस ने रोकने की कोशिश की। दोनों लुटेरे फरमान उर्फ भूत और वसीम उर्फ गंठी बाइक को दौड़ाने लगे। पुलिस ने पीछा किया तो उन पर दोनों ने फायर कर दिया। जवाबी कार्रवाई में पुलिस को भी फायर करना पड़ा। पुलिस की गोली दोनों शातिरों के पैर में लगी। पुलिस ने गिरफ्तार कर दोनों को उपचार के लिए जिला अस्पताल भर्ती कराया।
बरेली में सेना की खुफिया एजेंसी की शिकायत पर कोतवाली पुलिस ने एक युवक को हिरासत में लिया था। पुलिस ने उसके कब्जे से 31 पासपोर्ट और कई संदिग्ध दस्तावेज बरामद किए थे। आरोपी से सीओ प्रथम पंकज श्रीवास्तव की पूछताछ जारी है। उसके पास से कई महत्वपूर्ण जानकारी जुटाई जा रही है। आरोपी कई लोगों से ठगी कर चुका है। सूत्रों के अनुसार आर्मी इंटेलिजेंस ने कोतवाली पुलिस को मंगलवार को फर्जी पासपोर्ट बनाने वाले आरोपी के संबंध में जानकारी दी थी। सीओ प्रथम पंकज श्रीवास्तव के नेतृत्व में कोतवाली पुलिस ने उसे अयूब खां चौराहा के पास स्थित एक होटल के पास वाली गली स्थित ट्रेवल एजेंट के कार्यालय पर छापा मारकर उसे हिरासत में ले लिया। एजेंट के कार्यालय से 31 पासपोर्ट और अन्य दस्तावेज बरामद हुए हैं। पुलिस के अनुसार एक महिला ने भी ट्रेवल एजेंसी की शिकायत की है। महिला ने हज जाने के लिए ट्रेवल एजेंसी से पासपोर्ट बनवाया था। एयरपोर्ट पर जांच में पासपोर्ट फर्जी निकला था। इस मामले में सीओ प्रथम पंकज श्रीवास्तव ने बताया, आरोपी से पूछताछ की जा रही है। बरेली में एक युवक को दबंगों ने इंस्टाग्राम पर लाइव आकर उसे जान से मारने की धमकी दी। इस दौरान आरोपी उसके दोस्त को पीट रहे थे। जब युवक अपने दोस्त को बचाने गया तो आरोपियों ने उसे दौड़ा दौड़ाकर पीटा और जातिसूचक शब्दों का इस्तेमाल किया। युवक ने किसी तरह दबंगों से भागकर अपनी जान बचाई। इस दौरान उसका दोस्त गंभीर रूप से घायल हो गया। उपचार के लिए उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। थाना आंवला क्षेत्र के मोहल्ला घेर सिताबराय निवासी राजेश पुत्र मुकेश वाल्मीकि ने बताया, कुछ दिन पहले उसके ही गांव के वरुण पुत्र सुदेश सिंह जयोम ने इंस्टाग्राम पर लाइव आकर उसे जान से मारने की धमकी दी थी। वह उस बात को मजाक में डाल गया। इस दौरान मंगलवार को उसके दोस्त हिमांशु उर्फ सोलू पुत्र अमित कुमार निवासी रायपुर तहसील Anwala Ramnagar underpass model shop के पास खड़े हुए थे। तभी अरुण ने अपने साथी जयोम व शिवम उर्फ भोला के साथ हाथों में लाठी डंडे लेकर उसके दोस्त को पीटना शुरू कर दिया। ओके ने जब अपने दोस्त को बचाने का प्रयास किया तो आरोपी उस पर भी हमलावर हो गए और कहने लगे, तुझे तो पहले ही इंस्टाग्राम पर लाइव आकर जान से मारने की धमकी दे चुके हैं। बरेली में मझले भाई से झगड़े के दौरान पति का बीच बचाव करने गई महिला को उसके देवर ने अपने परिवार के साथ इतना पीटा कि वह गंभीर रूप से घायल हो गई। उपचार के लिए उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। थाना अलीगंज क्षेत्र के गैनी निवासी सुनील शर्मा के छोटे भाई शैलेंद्र शर्मा ने बताया, उनके मझले भाई सतीश शर्मा से रुपए को लेकर विवाद चल रहा है। इसी बात को लेकर दोनों भाइयों में मामूली कहासुनी हो गई। झगड़ा होता देख सतीश का बेटा शरद शर्मा सुनील के साथ मारपीट करने लगा। पूनम शर्मा बीच बचाव करने लगी। शरद शर्मा ने अपनी पत्नी प्राची, सतीश शर्मा व उसने अपनी पत्नी कमलेश के साथ उसे जमकर मारा पीटा। पूनम शर्मा मारपीट में गंभीर रूप से घायल हो गई। उपचार के लिए उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
सावन माह के मौके पर जहां सभी जगह मिठाइयों की बिक्री जोर शोर पर होती है, तो वहीं दूसरी तरफ मिलावटी मिठाइयां बेचने वाले धड़ल्ले से अपना कारोबार चलते दिख रहे हैं। ऐसे में खाद्य विभाग के जिम्मेदार अधिकारी अपनी जेब गर्म करने में पीछे नहीं हटते हैं। आपको बता दें कि बदायूं रोड, देवचरा, भमोरा, आंवला समेत पूरे क्षेत्र के सभी बाजारों में मिलावटी खाद्य पदार्थों की खुलेआम बिक्री हो रही है, लेकिन विभाग जांच के नाम पर केवल खाना पूर्ति कर रहा है। यहाँ की कई मिठाई की दुकानों में मिलावट की जा रही है। यही नहीं, त्योहार के दौरान मिठाइयों की खपत को देखते हुए मिठाइयों में विभिन्न प्रकार के हानिकारक केमिकल भी मिलाए जा रहे हैं। मिलावट से अनजान ग्राहक इन मिठाइयों को खरीद रहे हैं। खाद्य विभाग के अधिकारी एवं कर्मचारी जांच के नाम पर महज खानापूर्ति कर रहे हैं। तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार को टक्कर मार दी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जेब में रखे कागजात की मदद से परिजनों को सूचना दी गई। अचानक मौत की खबर सुनते ही परिवार में कोहराम मच गए। थाना बिथरी चौनपुर के गांव रामगंगा नगर आवासीय योजना निवासी 20 वर्षीय अनुराग गुप्ता पुत्र राजेश गुप्ता ने बताया, कल देर शाम बाइक से भुता दोस्त को छोड़कर बरेली के लिए आ रहा था, तभी नवदिया झादा के पास हाईवे पर तेज रफ्तार अज्ञात ट्रक ने बाइक में टक्कर मार दी, जिससे मौके पर ही अनुराग की मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और इसकी जानकारी परिजनों को दी। अचानक मौत की खबर सुनते ही परिवार में कोहराम मच गया। टी बीस doctor Shashank doctor Nishant tournament के नौवें मैच जीपी क्रिकेट अकादमी में स्टार बेस 11 व इन्फिनिटी क्लब के बीच खेला गया, जिसमें इन्फिनिटी क्लब ने टॉस जीतकर पहले क्षेत्र रक्षण करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी स्टार बेस की टीम ने 20 ओवर में तीन विकेट खोकर 175 रन बनाए। स्टार बेस की ओर से असद ने सर्वाधिक नंबर रन बनाए। जवाब में उतरी इन्फिनिटी की टीम एक सौ उनतालीस रन ही बना सकी। इन्फिनिटी की ओर से टेनी ने 22 और mp ने 24 का सर्वाधिक स्कोर किया। मैच की समाप्ति के बाद असद को मैन ऑफ द मैच दिया गया। क्रिकेट मैच में मुक्ति के रूप में जिंगल क्लब के मलिक अमन बजाज, जीपी एकेडमी के मालिक गगन मेहरोत्रा, पवन मेहरोत्रा, स्पोर्ट्स हब की ओर से अभिषेक पटेल, मैच में अंपायर की भूमिका में मयंक और संदीप पॉल रहे, वहीं कमेंटेटर की भूमिका में राजू खेरे ने निभाई।